Turgut Alp या NoorGul Ghazi इस्लाम की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा सालों तक इस्लाम के दुश्मनों से जिहाद करने वाले मुजाहिद हैं। तुर्गुत एल्प, जिन्हें दुनिया NoorGul के नाम से भी जानती है, उन्होंने 125 सालों की ज़िंदगी में 1,50,000 से ज़्यादा इस्लाम के दुश्मनों का खात्मा किया। NoorGul गाजी 1323 ईस्वी में 125 साल की उम्र में जंगे मैदान में दुश्मनों से लड़ते लड़ते जामे शहादत नौश फरमा गए। और जब ये अजीम मुजाहिद शहीद हुए तो उनकी विरासत असासा सिर्फ और सिर्फ इनकी कुल्हाड़ा था। As Salam u alaikum दोस्तों, welcome back to our channel SherEAli। मैं हूं इरम अली और अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर ज़रूर Subscribe करें, Bell Icon हिट करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का जो Notification है आपको टाइमली मिलता रहे। और हमारे वीडियोस को लाइक करना ना भूलें और दूसरों तक शेयर करना भी ना भूलें। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमने हमारे पिछले वीडियो में आपसे पूछा था कि आप हमारा आने वाला अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं, तो आपके कमेंट्स के ज़रिए हमें ये पता चला कि आप सबके सब जो हैं, आप ज़्यादातर लोग ये चाहते हैं कि हम हमारा आने वाला जो वीडियो है वो तुर्गुत एल्प यानी NoorGul Ghazi पर बनाएं। तो दोस्तों, आज का हमारा जो वीडियो है वो इसी बारे में है कि तुर्गुत एल्प कौन थे, WhoWasNoorGulGhazi. तो चलिए हम हमारा आज का वीडियो शुरू करते हैं और आगे बढ़ते हैं। 13वीं सदी की शुरुआत में सल्तने सल्तनत अब्बासिया का खात्मा हुआ। ये वक्त दुनिया में इस्लाम के लिए बहुत ही नाजुक और बहुत ही मुश्किलों भरा दौर था। इसी वक्त नई सल्तनतें उभरने लगी जिसे मंगोल कहा जाता था। चंगेज़ खान की मंगोल फौज अपने साम्राज्य को बढ़ाने के लिए दुनिया में अलग अलग जगहों पर हमला कर वहां पर कब्जा कर लिया करती थी। मंगोल जिस जगह भी जाते वहां सभी चीजों को तहस नहस कर दिया करते थे। वो औरतों और बच्चों किसी पर भी रहम नहीं किया करते थे। वे जब तुर्की की तरफ आए तो देखा कि तुर्की के लोग कबीलों की शक्ल में बटे हुए। काई कबीले को तुर्की के सभी कबीलों में एक बहुत ही पावरफुल कबीला माना जाता था। उसके सरदार सुलेमान शाह एक बहुत ही समझदार और जाबाज सरदार थे। काई कबीला एक ताकतवर कबीला था। उसके जंगजू बहुत ही ताकतवर और बहुत ही बड़ी संख्या में हुआ करते थे। Ertugrul Ghazi की बहादुरी के किस्से बहुत ही ज्यादा मशहूर हुए।
Ertugrul Ghazi अजीज और उनके हरदम साथ रहने वाले तुर्गुत एल्प थे, जिन्हें NoorGul गाजी भी कहा जाता है। NoorGul गाजी एक लंबे कद और बहुत ताकतवर और बेहद खूबसूरत जवान थे। एक ऐसे मुजाहिद हैं जिन्होंने एक सदी तक दुश्मनों से मुकाबला किया। तुर्गुत एल्प इतने बहादुर थे कि अकेले ही 20 लोगों से एक साथ लड़ सकते थे। उनकी आंखों पर अगर पट्टी भी बंधी होती थी तो वह दुश्मनों के बहुत बहादुरी से लड़ सकते थे। दुनिया में ऐसे बहुत बहादुरी से लड़ने वाले शख्स थे वो। वर्ल्ड में NoorGul को उनकी बहादुरी और उनके एक स्पेशल हथियार यानी उनके कुल्हाड़े से लड़ने की वजह से भी जाना जाता है। इनका कुल्हाड़ा पूरे वर्ल्ड में सबसे स्ट्रॉन्ग कुल्हाड़ा माना जाता है। TurgutGhazi का कुल्हाड़ा जो है वो 90 सेंटीमीटर और 1 किलो 650 ग्राम वेट का कुल्हाड़ा है। जब भी TurgutGhazi जंग में हक अल्लाह की सदा लगाते हुए उस कुल्हाड़े को दुश्मनों पर चलाते तो वह दुश्मनों को जहन्नम वसीले हो जाया करते थे और वो दुश्मन मारे जाते थे। उनका कुल्हाड़ा आज भी तुर्की के म्यूजियम में मौजूद है। TurgutGhazi उस्मानी सल्तनत के बुनियादी लोगों में से शामिल थे। अल्लाह ने आपको 125 साल की लंबी उम्र अता फरमाई। Ertugrul Ghazi जब तक जिंदा रहे आपने उनकी वफादारी से खिदमत की और उनके वफादार बने रहे और Ertugrul Ghazi के बाद उस्मान गाजी के भी आप वफादार रहे और उस्मान गाजी साहब के बाद आप उनके बेटे के भी वफादार रहे। एक जंग के दौरान तुर्गुत एल्प को सलेबियों ने धोखे से गिरफ्तार कर लिया और उन्हें जिंदान में डाल दिया। जिंदान उस वक्त जेलों को कहा जाता था। लोगों पर बहुत ज्यादा जुल्म किया जाता था उन जिंदानों पे। सलेबियों ने तुर्गुत एल्प को वहां रख उन पर बेहद जुल्म किए और उन्हें बेहद मारा जाता था। उन्हें अलग अलग तरह की दवाइयां भी दी जाती थीं ताकि तुर्गुत एल्प सलेबियों के साथ मिलकर मुसलमानों के खिलाफ सलेबियों का साथ दे सके और उनके सेना में सलेबियों के जो सिपाही हैं उनमें से एक बन जाएं। उन अलग अलग दवाओं के असर से आप कुछ वक्त के लिए अपनी याददाश्त भूल गए थे, फिर अल्हम्दुलिल्लाह आपको ठीक कर दिया गया। मंगोलों ने बचपन में आपके माँ बाप को शहीद कर दिया था। आपकी बीवी आइकिस को भी दुश्मनों ने जिंदा जला दिया था। Turgut Alp का बचपन जो है वो Ertugrul Ghazi के साथ और सुलेमान शाह और हाइमा खानम के साथ ही बीता। सल्तनत उस्मानिया सल्तनत की पहली जंग में TurgutGhazi उस्मान गाजी साहब के साथ रहे। 1299 में उस्मान गाजी ने TurgutGhazi को अनाकोल को फतेह करने के लिए भेजा और TurgutGhazi ने अनाकोल को फतेह किया और 36 साल तक अनाकोल शहर के गवर्नर बने रहे। TurgutGhazi को शहादत भी उनकी 125 साल की उम्र में मिली। Turgut Alp को को Ertugrul Ghazi साहब की कब्र के पास दफन किया गया। उसके बाद फिर किसी बड़ी वजह से उनके जिस्म मुबारक को अनियोल शहर में दफन कर दिया गया। तो दोस्तों, यही था हमारा आज का वीडियो। तो आपकी रिक्वेस्ट में हमने जो आज का वीडियो है वो Turgut Alp के ऊपर बनाया और जिस तरह से आपने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बताया कि किस तरह से आप हमारे वीडियोस देख रहे हैं और किस तरह से आप हमारे चैनल के लिए, आप हमारे वीडियोस के लिए जो है इंटरेस्ट दिखा रहे हैं, उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो हमेशा की तरह उसे लाइक करना ना भूलें, उसे दूसरों तक पहुंचाना भी ना भूलें। हमारा चैनल ज़रूर Subscribe करके Bell Icon को हिट करें ताकि आपको जो हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन हैं वो भी मिलते रहें। और दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं, हमने पहले भी काफ़ी सारे वीडियोस जो हैं वो इस शो से रिलेटेड बनाए हैं, जैसा कि इब्नुल अरबी के बारे में, Ertugrul Ghazi के बारे में बहुत से वीडियोस हमने बनाए हैं। अगर आप चाहें और अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। उन वीडियोस का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों, अब एक बात जाते जाते उन लोगों के लिए भी जिन लोगों ने कमेंट सेक्शन में सफ़ेद दाढ़ी वालों के लिए भी वीडियो बनाने के लिए कहा था, तो उनके लिए हम ये भी बता दें कि वो परेशान ना हो, वो निराश ना हो। हम आगे बहुत जल्द कोशिश करेंगे कि हम सफ़ेद दाढ़ी वालों पर भी वीडियो बनाएं और बहुत जल्द ये वीडियो बनाने के बाद हम अपलोड करेंगे, तो आपको ये वीडियो भी जो है वो देखने ज़रूर ज़रूर मिल जाएगा। तो दोस्तों, तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। हम आप आपसे हमारे अगले वीडियो पे मिलेंगे, पर आप हमारे वीडियोस को आगे बढ़ाना, लाइक करना ना भूलें। तब तक के लिए चलिए, अब आपसे अगली बार मुलाकात होगी हमारे अगले वीडियो पे। तब तक के लिए फ़ी अमान अल्लाह।